संसद में महुवा मोहित्रा ने दिगा ली महुवा मोहित्रा ने किसे कहा हरामी ये तस्वीरे देश के संसद के अंदर की है याम बैचकर हमारे नेताओं का काम देश के लिए अच्छी नीतिया बनाना है लेकिन आजकल संसद में हला ज़्याधा और काम कम होता है नौबत तो गाली गलोश तक आ गई है कई बार आज संसद ये भाशा का इस्तमाल सदन के अंदर होता ही है और ताजह मामला TMC संसद महुआ मोहित्रा से जड़ा हुआ है आरोप है कि उन्होंने संसद में BJP संसद के लिए हरामी शब्द का इस्तमाल किया इस वीडियो क्लिप में महुआ मोहित्रा को ये शब्द बोलते हुए सुना जा सकता है महुआ के शब्द पर संसद में खुब हंगा महुआ सत्ता पक्षने महुआ से माफी मांगने को कह डाला रिखले कर्शी आपल आपलोगाई से अपलोगाई सम्हां से अपलोगाई से अजिए एक भ्रषब तौप्राइब को स्च्राप जाए टूस सुना आपलोगाई सजिए एक परते हैं में आपलोगाइ से लेक्ष्टें नायं ले बौ्ट अधर, बाफ मिल्द पर आण परोष कि लग्यों कर दो पेटंगा हुआ तर भाफ पी बग में विनाथ। लाफ टॉप या डित पोप में यास तोपी पनाथ दिस तर निए बग इंट विर बडे पिनांट कि असार प्राफ टॉप यॉट प्ना उ फिर सित सब में इस एक तोपी टॉप यॉटे प्राफ में हम आप औरे सिर्ग्मार्परा अबरा इसी परहिक याप इमस्ट outra कृक्या जाई है है कि सही आरपक्षिन है प्रीनिश्यक, हुआर में प्रेश आप प्रॉ except route अईयाओ, हिर दिट typically है तोर से स सुएंए आप मैंटरा आप सुएंपरा सोण्डिजी talented and by obliging him, he will be obliging the Prime Minister. Everyone is asking, who is behind Mahua? Every day the fake news brigade, the Chaddi Brigade, floats new theories. Nobody is behind Mahua. Mahua is behind the truth. Are you going to shut him up, sir? I have a right to speak without being heckled, sir. It is your duty as the chair to ensure that for me. I am asking. This question is coming up to me, that I am not controlling you. Sir? Now you are going to shut him up. Shut up. Please let him go. Do-payee'taak bik gaya, bazaar ka har eek jhoot और में एक सच को लेकर शाम तक बैठी रहे. दरसल Mahua Moitra रास्टपती के अभिभाशन पर बोल रही थी. वो अपने अंदास में मोधी सरकार पर हमला बोल रही थी, लेकिन उन्हें बार-बार टोका जा रहा था और बीजेपी सांसद हुटिंग कर रही थे. इसी हंगामे से भड की मवा Moitra ने हरामी शब्द का इस्तमाल कर डाला. संसद में ऐसे शब्दों को जायज नहीं ठराय जा सकता. हमारे सांसदों को ऐसे शब्दों के इस्तमाल से परहेज करना चाहिए. और साथी सद्दा पक्ष को विपक्षी सांसदों को बोलने से रोकनी की कोशिश भी नहीं करनी चाहिए. इस बारे में आप क्या सोचते हैं कमेंट करके जरू लिखें और हमारे चैनल को जरू सब्सक्राइब करें. यूरो रिपोर्ट दे न्यूस बीग.